हेलो स्टूजेंट्स आज हम लोग एक चार्ज पार्टिकल्स को अगर हम इलेक्टिक फिल्म में रख दिया जाए तो इसका मोशन किस तरह से होगा यह आज पढ़ने बागे हैं करते हैं सब्स् consent करते हैं सब्सक्रकest दो बिल्ट sidewalk कर्ए सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब श्क्राइबने फिल्म और सब्सक्राइब नील रिइक प्लेकशन और हुआ होगया паль्लोंु में यहां पे हूंडभ सब्सक्राइब यहां पर हम दोगे पॉजिटिव चार्ज क्यूब को बगटते हैं, जो इस डायरेक्शन में मूव करेगा, इनीशियल, तो इलेक्टिक फिल्ड के अंदर यह पॉजिटिव चार्ज यहां पर रख दिये हमने, सपोस्थ यह प्लेट का लेंग्ध एक्स हो गया, प्लेट का ले देखने वाले हैं, तो सपोस्थ यह पर जब इस प्लेट के अंदर जाएगा, तो यहां पर एक फोर्स एक्ट होगा, क्योंकि इलेक्टिक फिल्ड है, तो फोर्स आ जाएगा, जिसके खरण यह पॉजिटिव चार्ज एक्ट्रक्ट होगा, नेगेटिव के तरव, तो यह य दिस्टेंस, तो इसके बारे हम लोग देखते हैं, अगर हम लोग इलेक्टिक फिल्ड को देखेंगे, विट विल भी डिवाइड बाई डी, डी हो गया, सपोस्थ यह प्लेट का दिस्टेंस, दो प्लेट के बीच जो डिस्टेंस है, उसको हम लोग डी बोल रहे हैं, तो यह एक equation 1 है, जो यूनिफर्म इलेक्टिक फिल्म में है, यहां पर सपोस्थ यह जो पॉस्टिव चार्ड है, इसका वेलोसिटी वी है, यह वेलोसिटी वी वेलोसिटी से मूव करने, इस डिरेक्शन, तो ताइम जो होगा, यह वाला पार, एक्स दिस्टेंस टेबल करने मे इस तरफ से जाएगा, यह वाला पाथ टेवल करता जाएगा, इसका अंदर फोर्स बढ़ता जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फिल्ड जादा होता जाएगा, और अट्रक करेगा, जितना नेगेटिव की तरफ जाएगा, ठीक है, यहापे वेलोसिटी बढ़ता जाएगा, तो अगर यहापे वेलोसिटी बढ़ेगा, तो यहापे एस्टेलरेशन होगा, तो यहापे एस्टेलरे यह motion और यह path को describe करने के लिए हम लोग equation of motion का इस्तंबाल करेंगे so from second equation of motion अगर हम use करते है second equation of motion तो यहाँ पे क्या होगा कि y is equal to यहाँ पे initial velocity 0 है suppose initial velocity is equal to 0 अगर हम पकल लेते हैं तो u 0 into t ut plus half a t square तो यहाँ पे आजाएगा half a की जगह पे हम लोग q e divided by m multiplied by time time का value x by v square x square आजाएगा तो इसको हमकों का अगर लिखेंगे y will be equal to q e divided by twice m v square multiplied by x square तो यह आगया एक expression यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह जो रेकेट वाला turn है क्यों charge constant है electric field uniform that is constant यहाँ पे mass charge का mass भी constant है velocity भी constant रेक से बढ़ रहा है uniform velocity है तो यह वाला part constant होगी है तो that means हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं कि y proportional to x square यहाँ यह y is gonna constant multiplied by x square तो यहाँ पे जो यह equation बढ़ा है यह equation बढ़ा है equation of parabola that means यह जो path travel करा है यह path और यह trajectory जो है यह parabolic path है so जब भी एक charge electric field में motion में रहेगा तो यह always parabolic path follow करेगा so I hope यह topic आपको समझ में आ गया because यह topic मैं इसलिए करके दे रहा हूँ because यह topic बहुत important है specially NEET and JE candidate के लिए okay so thank you very much